नौ दस।
ये सीटी बीच में हटा दे भाई, सीटी पड़ी आंडे।
कोई बात ना।
लकी ठंडा वो दे दे थाली चमचे की।
ना ना वो ला रही हूँ, बड़ी थाली उसमें रख देना।
Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सभी? तो आज का जो ये व्लॉग है ना कि दशहरा व्लॉग रहने वाला है, जो कि कल हमने सेलिब्रेट किया था। जैसे मैं मनाती हूँ, जिस तरीके से यहाँ पे होता है, वो चीज़ें आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। वैसे तो आपको पता ही है, हर साल जो है दशहरा हो या गोवर्धन हो, कुछ भी हो, मेरे घर में मैं ही बनाती हूँ। लेकिन इस बार बुआ आई हुई है ना, और जो रेगुलर व्यूअर है उन्हें पता ही है कि बुआ काफ़ी दिन से आई हुई है रुकने के लिए। तो मैंने बुआ को आवाज़ लगा ली थी कि बुआ ही बना देगी, क्योंकि ये काम वैसे घर की बेटियों का ही होता है, है ना। इस तरीके के काम जब हम भी अपने घर में थे तो हम ही बनाते थे और आसपास में भी बना देते थे। इस तरह की जो चीज़ें होती थी ना, जैसे होली पे वो डाल बुड़कले वगैरह बनाने का काम, छोटे-छोटे थे जब, जब सबके मिल के बना लिया करते थे। लेकिन अब जो है ना भाई देखो, इतना टाइम किसी के पास नहीं होता और सबके अपने अपने घर हैं। लड़कियां अपने घर में करती हैं शादी के बाद और बहुएं अपने घर में करती हैं। और वैसे कई जगह ना ये काम बड़े, मतलब जो घर में बड़े होते हैं वही करते हैं। जैसे हमारे वहाँ पे भी जितनी भी मतलब, अ, लेडीज़ होती हैं ना, जो बड़ी होती हैं घर में, वही बनाती हैं इस तरीके की चीज़ें। लेकिन यहाँ पे जो है आपको पता ही है, आप तो हर साल देखते ही हो। बाकी ये यहाँ पे ना हमारे यहाँ पे आस पड़ोस में सबके यहाँ पे नहीं होता। मेरे हिसाब से जो हमारी गली में तो पंडित पंडित है ना, उन्हीं के घर में हुआ था। जितने भी जाट है हमारी गली में, उनके घर पे किसी पे भी नहीं मन रहा था। और आपके यहाँ किस किस ने, मतलब आप में से किस किस ने इस तरीके से मतलब बनाते हो मनाते हो, कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताना। और यहाँ पे क्या किया ना, गोबर ले आई थी सुबह उठते ही मैं गाय का, और उससे दस मतलब दशानन बोलते हैं इसको, कि जो दस सिर होते हैं ना रावण के, ये वो बनाए जाते हैं। दस मतलब गोबर के छोटे-छोटे गोले से बना के रख दिए जाते हैं। और उनको फिर जो नवरात्रि में जो नहीं होते हम जवारे जिनको कहते हैं, वो लगाए जाते हैं। और जो खाना बनता है, खीर बनती है जवे की, उससे भोग लगाया जाता है। खील जो खील और पताशे होते हैं ना, उनकी धोख मारी जाती है। अभी बुआ क्या कर रही है ना, जो कुलिया नहीं होती मिट्टी वाली, वो कुलिया ले ली है, दस ही वो कुलिया ली जाएंगी और उनके अंदर डाल दिए थोड़ी थोड़ी खील और एक एक पताशा और पैसा डाल दिया है, मतलब जो खुला सिक्का होता है वो डाल देते हैं उनके अंदर। और ये दसों की दस ना फिर इनकी पूजा होगी और ये बाद में जो है ना बांटी जाती हैं। किसको बांटी जाती हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। और आपको मतलब ये वाली रिवाज़, ये कुलिया वाली रिवाज़ ना मैंने यहाँ पे नहीं देखी थी। बाकी तो हमारे यहाँ जो है सेम इसी तरीके से होता था घर पे भी।
और ना धीरे धीरे दिवाली आ रही है तो जो भी एक्स्ट्रा सामान है ना वो मैंने बाहर निकालना शुरू कर दिया। फिर एक दिन जो है आराम से कबाड़े में बेच दूंगी, चार सौ पाँच सौ रुपये बन जाएंगे। <laughs> तो इसीलिए थोड़ा सा आप देख रहे होगे चौक में भी टीन टान पड़ा है। और ये निश्चय की साइकिल ना, ये तो मैंने आपको बताई है, दो हज़ार रुपये की साइकिल आई थी और ऐसे के ऐसे रखी है, कभी भी नहीं चली, ये कभी चला ही नहीं पाया। मतलब निश्चय तो शुरू के दो तीन दिन चलाई हो तो चलाई हो, उसके बाद कभी नहीं चला पाया। ऐसे कैसे पैसे जो है ना ये ख़राब गए। और ये दूर से आई थी तो वापस ले जाने के चक्कर में ऐसे कैसे रखी रह गई। और ये देखो जो मैं कुलिया बता रही थी ना आपको मिट्टी की, वो तैयार कर दिया।
ना देख
तीशु देख बाबू, आ, क्या कर दिया बुआ ने, क्या लगा दिए?
मैं तो आपके लिए चने चने लाई हूँ। इधर दिखाओ ना।
पूछ दिया।
ये है तो
दोनों बेट, दोनों अपनी अपनी रख लो, भाई भाई की बस, हमारी नहीं। ये चार क्यों रख दी बेटा?
और चार क्यों रखा यहाँ?
सिर्फ दो रखनी है, मम्मा पापा की नहीं होती।
दो।
बस हो गया। ठीक है।
बस जोत लगा लिया, जोड़ लो, खील की दो मार लो, वो खील होंगी ना उसमें। खील कर दी।
दशहरा ही रावण है, दस सिर वाला। भगवान वो तने बेरा बहुत बड़ा पंडित था, महापंडित रावण था।
तो लोग ने वो कह दी ये महिमा थी भगवान की।
तू भी डालेगी। हाँ। आ, किसी के हाथ ना मारना था भाई उसने।
वो तो राम के हाथ।
Hello everyone, happy दशहरा। और ये देखो, इसको पता है क्या, अभी इसके पापा ना जैसे नाश्ता करके गए हैं तो वो प्लेट रखी हुई है खाली, वो सामने से उठा रही हूँ तो रो रहा है, और वो रखी रही तो ठीक है। और हाथ में देखो क्या है, मैं खा रही थी तो निश्चय जो है काजू खाने में इतने नखरे करता है, इतने नखरे करता है, कोई भी ड्राई फ्रूट किशमिश के अलावा कुछ नहीं खाता। ये देखो एक बार मुंह देखो निश्चय का, ये काजू वाला मुंह है इतना गंदा सड़ेला सा। हैप्पी दशहरा निश्चय, हैप्पी दशहरा बोलो।
हैप्पी दशहरा।
खाओ ना, एकदम मूंगफली जैसा लगेगा आपको टेस्ट में। मूंगफली तो आप बहुत खा लेते हो, मूंगफली से बहुत पसंद है, है ना? खाते हो ना मूंगफली? चबाओ तो तभी तो टेस्ट समझ आएगा, छीलने से थोड़ी। निश्चय भाई, मेरे भाई, इसके आगे से प्लेट उठा ले, इसने सिर में दर्द कर दिया। त्रिशु लाओ बर्तन दे दो, बर्तन दे दो, दे दो ना।
दे दी भाई, चुपचाप दे दी। और सारे काम तो सुबह वाले जो है ना मेरे निपट चुके हैं, बस लंच लंच रहता है अब तो, और सारा काम हो चुका है सुबह के तो। और निश्चय सॉरी त्रिश का है ना सोने का टाइम हो गया अभी। और ये देखो, ये जितने भी यहाँ पे कुलिया रखी हुई है ना, ये इन दोनों भाइयों के नाम की आई हुई है। यहाँ पे ना बच्चों को बांटते हैं ऐसे कुलिया। ये देखो, पहले इसको सुला देती हूँ, बाकी ना फिर उठ के देखूंगी बाकी सारे काम, वीडियो की एडिटिंग वगैरह।
ये ना अगले दिन सुबह हो गई है, मतलब कि बुधवार को जैसे वो था दशहरा, तो ये अगले दिन सुबह सुबह के क्लिप है, साढ़े पाँच बज गए हैं अभी। वीरवार को मैंने दशहरे को पधारना बोलते हैं, मतलब कि इसको यहाँ से उठाकर और दूसरी जगह पर रख दिया जाता है इकट्ठा करके। तो बस वही यहाँ पे इकट्ठा कर रही हूँ, इसलिए क्योंकि आज ये हुआ है, कल बुधवार था शाम को, और बुधवार को जो है खाली वार माना जाता है ना, तो बुधवार के दिन पधारने का काम नहीं होता, इसलिए मैंने सुबह सुबह वीरवार को कर दिया है। सबसे पहले उठते ही यही काम किया है, उठा के रख दूँगी यहाँ से। इस जगह को जो है ना एक बार पानी से मतलब धो दूँगी, हाथ से गोल गोल पानी कर दूँगी ऐसे, इस तरीके से, ठीक है। तो ये वाला काम भी मेरा हो जाएगा। और खाने में जो है ना, कल मैंने दशहरे वाले दिन बनाया था खीर पूरी सब्जी। खीर तो भोग के लिए बननी ही थी जवे वाली, फिर मैंने पूरी और सब्जी बना ली थी, क्योंकि आपको पता है आजकल जो त्यौहार है ना वो सिर्फ खाने पीने के ही रह गए हैं, बाकी तो सारी रौनक ख़त्म सी हो गई है। और ये यहाँ पे, अ, पानी से फेरने के बाद ना, पानी से हाथ फेरने के बाद उसके बाद मैंने चौक पूर दिया है। जो आटा होता है गेहूं वाला, उससे इस तरीके से चौक पूरना कहते हैं, या इस जगह को ऐसे सजा सी देते हैं मतलब। और अभी जो है ना वो जो गोबर था ना उसको ऊपर लेकर के आ गई हूँ, और उसके जो है छोटे-छोटे से पाँच सात इस तरीके से जितने भी बनेंगे उतने पतले पतले से गोसे बना दूँगी। किसी किसी जगह पे ना मतलब होता है कि रौनक सी लगती है त्योहार की, जैसे घर में, अ, कई जने हैं तो फिर सारे मिलके अपने अपने अलग अलग जो काम होते हैं वो करते हैं। जैसे हमारे वहाँ पे क्या होता है ना, बहू बेटियों का काम होता है भाई अपना सजो धजो तैयार हो जाओ और अपना किचन संभाल लो, है ना, किचन के काम कर लो। मैंने बहुत से घरों में ऐसा देखा है मतलब। लेकिन और जो ये वाले काम होते हैं इस तरीके के, वो बड़े बुज़ुर्गों के होते हैं, जो बाहर के काम होते हैं वो जेंट्स के होते हैं, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या है ना कि <laughs> जो भी काम है, जो भी त्यौहार की रौनक है वो खुद ही करनी है। थोड़ा बहुत अपने बच्चों को शामिल कर लो, बस इतना ही होता है। और बाकी तो आप लोगों से कुछ छुपा नहीं है, बिना बोले भी सारी चीज़ें दिख जाती हैं, समझ में आ जाती हैं, कोई देखने वाला होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ये गोबर के, अ, गोसे बनाने जो है ना शुरू कर दिए हैं। पाँच बनाऊंगी, जैसे मुझे आएंगे उसे वैसे ही बना दूंगी भाई, मुझे आते तो है नहीं, कोई प्रैक्टिस है नहीं, लेकिन अपनी तरफ से हर चीज़ करने की जो है कोशिश करनी चाहिए। जो काम पड़ जाता है वो फिर सर पे पड़ जाता है ना, मतलब वो अपने आप आ ही जाता है, मुझे ऐसा लगता है। एक बार में नहीं तो धीरे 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 अपने आप आ जाता है।
और देखो नीचे ना अंधेरा अंधेरा सा लग रहा था, यहाँ पे ऊपर आते ही एकदम से कैसे उजाला उजाला सा होने लग गया। और ये वाला टाइम ना मुझे सबसे अच्छा लगता है, सबसे अच्छा, पूरे दिन का सबसे खूबसूरत टाइम जो है ना यही वाला होता है। एक तो इस टाइम उठने से ना, अगर आप अपने टाइम के हिसाब से ना जल्दी नहीं भी उठ पाते हो रोज़, मतलब अगर आप छः बजे उठते हो और आप चाहते हो कि कल से मैं पाँच बजे उठूँ और आप नहीं उठ पा रहे हो ना, तो दस दस मिनट करके कम करने की कोशिश करो। कल आप पाँच पचास पे उठना, उसके बाद आप पाँच चालीस पे उठना, उसके बाद पाँच तीस पे उठना, इतना मज़ा आएगा ना आपको। सिर्फ एक दस मिनट से ही आपको अपनी लाइफ में इतना चेंज देखने को मिलेगा। आपको ऐसा लगेगा जैसे तो और लोगों के उठने से पहले पता नहीं मैंने क्या-क्या कर लिया। और आज मुझे भी ऐसा ही लग रहा है। और मैं तो खैर बहुत बार जल्दी उठती हूँ, आपको पता ही है, कभी-कभार ही होता है कि मैं लेट हूँ, बाकी मैं जल्दी ही उठती हूँ। तो ये पाँच कोसे मैंने बना दिए हैं और अब आ गई हूँ नीचे। और अभी तक जो है ना कोई भी उठा नहीं है, आपको पता है। और जब सबके उठने से पहले जो जो काम होते हैं ना, वो तो मुझे बस मैं क्या ही बताऊँ, मतलब अलग ही लेवल की खुशी देते हैं। अंदर ही अंदर मुझे ऐसा लगता है कि मैंने तो बहुत सारे काम कर दिए। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताना। और क्या होता था ना, पहले तो यहाँ पे जोत भी लेडीज़ ही लगा लेती थी, लेकिन मैंने हमेशा से ये सुना है कि ये जो त्यौहार होता है ना, ये मर्दाना त्यौहार होता है, मतलब आदमियों का त्यौहार होता है। तो इस बार जो है ना मैंने जोत निश्चय के पापा से ही लगवाई है, उन्होंने ही लगाई है। गोवर्धन हुआ, दशहरा हुआ, और भी एक मुझे याद नहीं आ रहा कौन सा, ये त्यौहार जो है आदमियों के माने जाते हैं, काफ़ी बड़े त्यौहार होते हैं ये, कोई माने तो। तो इसलिए मैंने इनको बोला कि नहीं आप जोत लगाया करो ऐसे त्योहारों पे, और अब की बार आप ही शुरू करो। तो इन्होंने ही जोत लगा दी थी और बस मैंने तो पीछे खड़े होके धोखी मारी थी। और अंदर आके अभी ना मैंने सोचा कि सबसे पहले दूध गर्म करने के लिए रख देती हूँ। दूध तो ये पैकेट ना कल शाम को ही ले आए थे, लेकिन फिर क्या होता है ना कि अगर शाम को गर्म करती हूँ ना, आते आते शॉप से आपको पता है मुझे काफ़ी लेट हो जाता है, और अभी फेस्टिवल सीज़न है तो काफ़ी लेट हो ही जाता है, रात हो जाती है बिल्कुल। तो आके खाना खाना बन जाए वही बहुत है। और ऊपर से फिर दूध गर्म करती हूँ तो गर्म तो हो जाता है, लेकिन वो ठंडा करने के लिए मुझे दस साढ़े दस बजे तक वेट करना पड़ता है और मेरी हालत बिल्कुल टाइट हो जाती है नींद के मारे जब तक। तो अभी ना झाड़ू लगा दूँगी, आप देख रहे हो कोई भी उठा नहीं है <laughs> तो झाड़ू झाड़ू का काम और मैंने अपना सारा निपटा लिया है। सारे कमरों में से लगा दिया झाड़ू, सारे तो क्या गिनती के दो तीन कमरे आपको पता ही है। तो झाड़ू लगा दिया उनके सोते सोते ही, क्योंकि पंखा आजकल आपको पता है बंद भी हो जाता है सुबह के टाइम, थोड़ा ठंडक सी बन जाती है ना, तो इसलिए फ़ोन की टॉर्च लेके और उसकी हेल्प से मैं झाड़ू लगा लेती हूँ, क्योंकि लाइट तो मैं कमरे की सोते सोते ऑन करना नहीं चाहती, फिर बच्चों की आँख खुल जाती है, स्पेशली तो त्रिश की आँख खुल जाती है बहुत जल्दी से, तो फिर वो उठ जाएगा तो ये वाला काम अभी हो नहीं पाएगा, इसलिए फ़ोन की टॉर्च लेके और उससे झाड़ू लगा लेती हूँ मैं। पोछा अगर मुझे कभी-कभी लगाना होता है ना तो मैं वो भी लगा लेती हूँ, लेकिन आज मुझे पोछे की कोई जल्दी नहीं है क्योंकि मुझे जाना है कहीं बाहर, तो मैं सोच रही हूँ कि पोछा वगैरह नहीं लगाऊंगी और अब ये वीडियो भी एडिट करके आप तक पहुँचाना है, तो इसलिए आज की आज ये वीडियो आप लोगों तक पहुँचा दूँगी और फिर मुझे जहाँ जाना है वहाँ जाने की तैयारी करूँगी, क्योंकि सुबह-सुबह जब दो बच्चों के साथ कहीं निकलना हो ना तो सच में काम बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो झाड़ू लगाने के बाद ना अब मैं दूध देखने के लिए आ गई थी और दूध मेरा जो है उबल चुका है लगभग लगभग, तो मैंने सोचा कि मलाई आनी ऊपर शुरू हो गई है ना तो अब इसको छोड़ के नहीं जाती हूँ, वरना ध्यान रखते रखते मेरे हाथों से निकल जाता है। और अभी ना निश्चय उठ गया था यहाँ पे, तो मैंने सोचा चलो उसके लिए एक गिलास पानी गर्म होना रख देती हूँ, क्योंकि वो, अ, टॉयलेट में गया है और खर-खर करता गया है गले से, और उसे सुबह-सुबह ये दिक्कत हो ही जाती है। और वो गर्म पानी एक बार मैं उसे दे दूँ ना तो फिर वो सारा दिन ठीक रहता है। और आपको पता ही है पीछे भी उसका कितना बुरा हाल हुआ था खांसी के मारे।
आपने ध्यान नहीं दिया था? कब, कब लगा था?
कल लगा था।
Good morning.
Good morning. देखो यहाँ पे लगा था, ये काला काला पड़ रहा है ना।
हम्म, कोई गुड मॉर्निंग।
Good morning.
ऊपर करो मुंह।
देखो वीडियो ना रेगुलर डालने में जब भी मज़ा आता है जब आप लोगों का थोड़ा सा भी सपोर्ट मिलता है। मतलब अगर थोड़े से भी अगर व्यूज़ इंक्रीज़ होना तो खुद से खुद मन करता है, सच बता रही हूँ, वीडियो डालने का। और जैसे ही मतलब आप लोग कमेंट करना बंद कर देते हो ना तो मन नहीं करता। प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करो और शेयर किया करो, और प्लीज़ कमेंट करना बिल्कुल मत भूला करो, बिल्कुल भी कमेंट तो ज़रूर से ज़रूर किया करो।